हेलो दोस्तों, कैसे हैं आप सब। Welcome back to my YouTube channel Arup Kumar Giri. तो देखिए दोस्तों, जितने भी यहाँ पर SSC MTS and Havaldar examination 2023 के कैंडिडेट्स है दोस्तों, फाइनली आप सभी के लिए बहुत ही बड़ी गुड न्यूज़ निकल कर आ चुकी है। जी हाँ दोस्तों, बिल्कुल आपके प्रीलिम्स के result के रिगार्डिंग ही गुड न्यूज़ आई है दोस्तों, इसलिए वीडियो को कहीं भी स्किप मत करना है और कंप्लीट देखना है। और जिन्होंने अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया, फटाफट से जाकर चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। तो चलिए दोस्तों, वीडियो को यहाँ पर शुरू करते हैं और देखते हैं क्या आप लोग के लिए गुड न्यूज़ है यहाँ पर। तो देखिए दोस्तों, ये जो अपडेट निकल कर आई है आज ही एसएससी की तरफ से ऑफिशियल वेबसाइट में यहाँ पर पब्लिश की गई है। आप लोग देख सकते हो दोस्तों, यहाँ पर multitasking non technical staff and havildar CBIC and CBN examination 2023 corrigendum number 2। अब देखिए यहाँ पर लिखा हुआ है, candidates may refer to the notice of the multitasking non technical staff and havildar CBIC and CBN examination 2022 published on thirtieth of June 2023। ये आप लोग का 23 के रिगार्डिंग बहुत ही अच्छी अपडेट है। क्या अपडेट है आप लोग यहाँ पर देख सकते हो। For the post of havildar candidates will be shortlisted in the ratio of one is to ten vacancies is to candidates for appearing in PET PST and on the basis of their performance in session 2 of CBE. That is, normalized score of the candidate will be used to determine merit in CBE. The commission may fix CCA wise and category wise cutoffs in session 2 of CBE. तो अब देखिए दोस्तों, आप लोग को पता है कि इसके पहले जो 2022 का एमटीएस हवलदार जो result आया था दोस्तों, उसमें जो कैंडिडेट्स को हवलदार के फिजिकल टेस्ट के लिए बुलाया गया था वो वन इज टू सिक्स के अप्रॉक्सीमेटली कैंडिडेट्स को बुलाया गया था। बट आप लोग को पता है दोस्तों result क्या निकला कि बहुत सारे सीटें जो है हवलदार की वो खाली रह गई लास्ट में, ठीक है। बहुत सारी क्या मोर देन 90% सीट्स जो है वो खाली रह गई, जिसके बदौलत जो है एसएससी ने यहाँ पर सबक लिया और फाइनली अब जो कैंडिडेट्स की रेशियो निकाले वो वन इज टू टेन में निकाल रहे। बट मैं अभी भी कहना चाहता हूं कि अभी भी ये कम है, एटलीस्ट वन इज टू फिफ्टीन में यहाँ पर कैंडिडेट्स की रेशियो को यहाँ पर डिवाइड करना चाहिए, ताकि आप लोग को पता है कि मोस्टली कैंडिडेट जो है हवलदार को स्किप करके एमटीएस को ही चूज करते हैं। तो इससे क्या होगा, जितने भी डेडिकेटेड कैंडिडेट्स है, डिजर्वेबल कैंडिडेट्स है, उन लोगों को यहाँ पर एक प्लेस मिल पाएगा। तो उम्मीद है दोस्तों ये आप लोग के लिए बहुत ही बड़ी गुड न्यूज़ है। और आप लोग को पता है ये जो अपडेट आई है दोस्तों ये कब आती है, तो बिल्कुल result के जस्ट पहले आती है। तो अब जो result है दोस्तों, आप उम्मीद कर सकते हो कि एक से दो दिन के अंदर, मतलब विद इन दिस वीक जो है आप लोग का result यहाँ पर पब्लिश होने वाला है। तो आप लोग तैयार हो जाओ फिजिकल के लिए। फाइनली बहुत दिन, दिनों से आप लोग result का इंतजार कर रहे थे एंड आप लोग का इंतजार अब यहाँ पर शेष होने वाला है, ठीक है। और आप लोग का result बहुत जल्द आने वाला है। उम्मीद है दोस्तों ये क्लियर हो गया होगा। कोई भी डाउट रहेगी कॉमेंट करके मुझे जरूर बताइएगा। वीडियो पसंद आई तो वीडियो को लाइक कीजिएगा और चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा और वीडियो को शेयर कर दीजिएगा। डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मेरे टेलीग्राम ग्रुप का लिंक मिल जाएगा, वहां से जाकर टेलीग्राम ग्रुप को ज्वाइन कर लीजिएगा। मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद।